नमस्कार मैं हूँ इशन अली और आप देख रहे हैं नबोदे प्लेश टाइम्स आईए डालते हैं आज की इस ताधितरी ख़वर पर एक हैं उत्तर प्रदेश में 2022 के बिधान सवा चुनावों का बिगल वस्ते ही तमाम राजनेतिक पार्टियां पूरी तरह से सक्रिय होकर उत्तर प्रदेश की कुर्सी पर काविज होने के लिए अपनी अपनी रॉलनीतियों के मताबिक चुनाव परचार में जुट गई हैं सभी वख्षी दल लगातार मौजूदा सरकार की नाकामियों से मतदाताओं को अबगत करा रहे हैं तो वहीं अपने चुनावी घोषणा पत्र से भी लोगों को लुभाने का काम कर रहे हैं जहांसी जनपत की बवीना बिधान सभा में अभी केबल बहुजन समाज पार्टी ने ही अपने अधिकरित प्रत्यासी की घोषणा की है जबकि अन दलों ने अभी तक अपने प्रत्यासी की घोषणा नहीं की है जिसका पूरा लाभ बहुजन समाज पार्टी के अधिकरित दसरत सींग राजपूत नन्ना को जन समर्थन के रूप में मिल रहा है बीते सनीवार को वहुजन समाज पार्टी के बवीना बिधानसवा प्रित्यासी दसरत सींग राजपूत नन्ना ने बबीना बिलोक के गराम राजापुर में पहुँच कर मतदाताओं से जनसंपर्क करते हुए अपने पक्षमें मतदान की अपील की इस दोरान दसरत सींग राजपुद नन्ना अपने समर्थकों के साथ राजापुर के एक एक घर में जाकर घर के मुखियाओं से मिले तथा अपनी पार्टी के गोश्णा पत्र और नीतियों से अवगत कराया नबोदय पिलस टाइम्स के लिए बवीना से बज़ाबरमा के साथ गौरब कुमार की रिपोर्ट